ये नारा दोहजार चौधा का दोहजार चौधा यानि लोग सभाचनाओं के वक्त का और बीजेपी के इस नारे ने हर वोटर को दिलासा तो दिला ही दिया था कि कोई पार्टी महंगाई को मिटा सकती लेकिन अब जो महंगाई दर सामने आई है उसने फिर से पैचैनी पैदा क्योंकि ये महंगाई दर बताती है जो लगातार बढ़ रही है और जो बढ़ेगी तो रसोई से खाना गायब होगा जो बढ़ेगी तो जेब खाली होगी जो बढ़ेगी तो जनता के बीच गुसा कहीं न कहीं और गहराएगा महिंगाई को लगातार बढ़ानी वालो जनता माफ नहीं करेगी दाल का और अख्रोट का डियने एक हो गया है आजकल इस से पहले कभी इतनी महिंगे दाल ने हैं दाल की कीमते अभी भी कम नहीं हुई है और तेल की कीमत लगातार और उपर जा रही है और इन सब के बीच पेट्रोल और डीजल की कीमत पीते कई बरस में सबसे कम है लगबग 28 डॉलर परती बैरत तक आ चुकी है लेकिन लाब जनता को नहीं सरकार को मिल रहा है यानि महंगाई जसकितस और इन सब के बीच कच्छे तेल की कीमत में जरावी जाफा हो गया तुकनौमी लटखडाने लगे